अफगानिस्तान ने टी-20 वर्ल्ड कप के 2024 सेमीफाइनल में जगह बनाई तो पूरा क्रिकेट जगत उत्साहित था। 15 साल पहले इंटरनेशनल डेब्यू करने वाली यह टीम धुरंधरों को पछाड़ते हुए सेमीफाइनल्स तक पहुँचा गई। हर कोई इस अंडरडॉग टीम की सफलता का जश्न मना रहा था। rashid khan की टीम ने ग्रुप राउंड में न्यूजीलैंड तो सुपर एट में ऑस्ट्रेलिया को पटकनी दी थी। बल्लेबाजी के लिए मुश्किल पिच पर अफगानिस्तान गेंदबाज आग उगल रहे थे। साउथ अफ्रीका का इतिहास चौंक करने वाला रहा। उम्मीद की एक बड़ा सेमीफाइनल खेलने को मिलेगा। कईयों ने तो अफगानिस्तान को फाइनल में पहुँचा दिया था, लेकिन अफगानिस्तान की टीम टी-20 वर्ल्ड कप इतिहास के सेमीफाइनल के सबसे छोटे स्कोर पर आउट हो गई। और वर्ल्ड कप इतिहास में साउथ अफ्रीका ने पहली बार फाइनल में जगह पाई। अफगानिस्तान और साउथ अफ्रीका का यह semifinal T twenty world cup इतिहास का सबसे एकतरफा सेमीफाइनल रहा। टॉस जीतकर पहले खेलते हुए ब्रायन लारा स्टेडियम पर 12वें ओवर में अफगानिस्तान की पारी छप्पन रनों पर सिमट गई। साउथ अफ्रीका ने नौ विकेट से यह मैच जीत लिया। यह टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में अफगानिस्तान का सबसे छोटा स्कोर भी है। वहीं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टेस्ट प्लेइंग देश का दूसरा सबसे छोटा टोटल। साउथ अफ्रीका ने एक विकेट खोकर नौ ओवर में यह पूरा लक्ष्य हासिल कर फाइनल में जगह बनाई, जहाँ उनका सामना भारत और इंग्लैंड के बीच होने वाले दूसरे सेमीफाइनल के विजेता से 19 जून यानी कि शनिवार को होगा। अफगानिस्तान की शुरुआत बेहद खराब रही। टूर्नामेंट से सबसे ज्यादा रन बनाने वाले रहमू गुरबाज पहले ही ओवर में खाता खोले बिना आउट हो गए। उन्हें यानसेन ने आउट किया। तीसरे ओवर में यानसेन ने गुलबदन नायब को नौ रनों पर बाहर भेजे। चौथे ओवर में कगिसो रबाडा ने इब्राहिम जादरान और मोहम्मद नबी को बोल्ड कर दिया। अगले ओवर में नांगेलिया खरोटे को आउट कर अफगानिस्तान का स्कोर तेईस रन पर पाँच विकेट हो गया। टीम के लिए सबसे बड़ी पारी खेलने वाले अमतुल्लाह अमर अजय ने सातवें ओवर में एनरिच नॉर्थ ज का शिखर बनाना यहाँ पर पसंद किया और यह खिलाड़ी भी आउट हो गया। अट्ठाईस रनों पर छह विकेट गिरने के बाद करीब जनत और rashid khan के बीच बाईस रनों की साझेदारी हुई। पचास के स्कोर पर जनत शमी की गेंद पर एलबीडब्ल्यू हो गए। इसी ओवर में नूर अहमद शून्य पर उनका विकेट गिरा। पचास के ही स्कोर पर rashid khan बोल्ड हो गए। बारहवीं ओवर में नवीन उल हक की विकेट के साथ अफगानिस्तान की पारी सिमट गई। यानसेन और शमसी तीन तीन जबकि रबाडा और नर्ज ने दो दो विकेट लिए। अफगानिस्तान की पारी में अतिरिक्त से सबसे ज्यादा तेरह रनों का योगदान दिया है। ये पहली बार है जब साउथ अफ्रीका की टीम टी-20 वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुँची है। अब देखना होगा कि वे फाइनल में कैसा प्रदर्शन करते हैं और क्या चोकर्स का टैग हटाकर ट्रॉफी जीत पाते हैं।